आज इस Video में हम देखने वाले हैं कि कैसे एक मोटर का हम FUNTION BLOCK बनाते हैं। FUNTION BLOCK मतलब क्या, जैसे कि, अ, siemensplc में आप देखोगे टी ऑन टाइमर दिख रहा है, ये टी ऑन टाइमर को मैंने ड्रैग किया, ठीक है, और ड्रैग करके मैंने नाम दे दिया टाइमर वन, ठीक। तो एक टी ऑन टाइमर आ गया। एक बार और मैंने इसको ड्रैग किया, इसको मैंने नाम दे दिया टाइमर टू। देखो जितने बार हम टाइमर को ड्रैग कर रहे हैं उतने बार उसका FUNTION तो वैसे ही होगा जैसे टी ऑन काम करता है, लेकिन क्या है कि हम अलग-अलग इसको नाम दे दे रहे हैं। ये टाइमर वन हो गया, ये टाइमर टू हो गया, जितने बार ड्रैग करना चाहे वो हो सकता है। मतलब इसका यह है कि इसके अंदर एक कॉमन LOGIC लिखा हुआ है टाइमर का, जितने बार मैं ऑपरेट करूँगा वो टी ऑन टाइमर के तरह ही काम करता है। तो ऐसे ही ये तो FUNTION BLOCK जो है टी ऑन टाइमर का, ये सीमेंस ने बना के इसके अंदर लाइब्रेरी में ऐड कर दिया है और ये परमानेंट ऐड है और इसके अंदर की LOGIC हम नहीं देख सकते। तो ऐसा है कि जब FUNTION BLOCK उन्होंने बना के दिया है तो हम अपना भी तो FUNTION BLOCK बना सकते हैं। तो हम किसी चीज का भी FUNTION BLOCK बना सकते हैं, चाहे हम मोटर का FUNTION BLOCK बनाएँ, चाहे स्लाइड गेट का बनाए, या एक वॉल्व को ओपन क्लोज करने का बनाए, या स्लाइड गेट, किसी चीज का भी हम अपना FUNTION BLOCK बना सकते हैं। अब ये FUNTION BLOCK है क्या? एक मोटर के लिए हम जो LOGIC लिखते हैं, क्या क्या रहता है मोटर के LOGIC में, मैं दिखाता हूं। देखिए ये देखो, एक मोटर को स्टार्ट स्टॉप करने के लिए क्या क्या चाहिए। एक स्टार्ट चाहिए, स्टॉप चाहिए, मोटर को ऑन करने का कमांड चाहिए, मोटर की रन फीडबैक चाहिए, फॉल्ट वाला आउटपुट चाहिए। ये सारी चीजें एक मोटर के लिए सिर्फ चाहिए। तो अगर ये सात लाइन का, सात नेटवर्क का LOGIC हम लिख रहे हैं, अगर प्लांट में पाँच सौ मोटर हो, पाँच सौ मशीन हो, तो पाँच सौ बार ऐसा लिखना पड़ेगा, राइट। पैंतीस सौ लाइन का पड़ेगा। क्यों? हम एक ही बार एक LOGIC बनाते हैं और उसी को बार बार यूज करेंगे, FUNTION BLOCK को ड्रैग करें, ठीक है, ठीक है। तो देखते हैं कैसे बनता है FUNTION BLOCK। देखिए एक FUNTION BLOCK बनाने के लिए क्या-क्या तरीका है मैं दिखा देता हूं। सबसे पहले एक FUNTION BLOCK बनाने के लिए ऐड न्यू ब्लॉक पे आप जाइए, दिख रहा है, ऐड न्यू ब्लॉक पे हम गए और इधर से ना आप एक एफबी ऐड करना, FUNTION BLOCK, ठीक है। किस चीज का FUNTION BLOCK आप बना रहे हो? मोटर का FUNTION BLOCK बना रहे हो, तो आप नाम दे देना मोटर, सही है। और उसके बाद ओके कर दिए। तो देखो एक मोटर के नाम से FUNTION BLOCK आ गया और ये एग्जैक्टली टी ऑन के तरह दिख रहा है ना देखने में साइड से। देखिए टी ऑन में भी ऐसा FUNTION BLOCK का सिंबल आता है और इसमें भी आता है। <clears throat> अब ये है कि ये सॉलिड सिंबल है और ये है कि ये ऐसा दिया है कि मतलब हमने क्रिएट किया है, ठीक है। अब देखिए ये जो नेटवर्क है ये कौन सा नेटवर्क है? ये मेन नेटवर्क है जिसमें हम LOGIC बनाते थे और अभी तक बनाते हैं इसी में, ठीक है। और इस पे मैं क्लिक किया तो इसका भी नेटवर्क खुला। ये नेटवर्क कॉमन LOGIC बनाने के लिए, राइट।
मैं मोटर के FUNTION BLOCK पे गया और इसको मैं ऐसे करके ड्रैग कर रहा हूं, तो जैसे ड्रैग किया तो कुछ इनपुट्स आउटपुट दिख रहे हैं, ठीक है। तो चलो इनपुट क्या क्या हो सकता है। इनपुट देखो, इनपुट क्या हो सकता है, स्टार्ट मोटर हो सकता है, क्यों भाई, एंटर किए। स्टॉप मोटर हो सकता है, ठीक। और इनपुट में क्या हो सकता है, आ, मोटर रन फीडबैक हो सकता है, मोटर रन फीडबैक। और क्या है, फॉल्ट रीसेट हो सकता है, अगर फॉल्ट हुआ तो रीसेट कर सकते हो, वो भी एक इनपुट है, फॉल्ट रीसेट, सही है। तो ये सारे इनपुट्स में आ गए। आउटपुट में क्या क्या आएगा, एक देखो, एक और चीज बता रहा हूं कि अगर मैं PLC का कोई आउटपुट ऑन किया और उससे मैंने कॉन्टेक्टर को ऑन किया तो इसका मतलब यह है कि मोटर ऑन हो जाएगा। PLC का काम क्या है कि एक बस आउटपुट ऑन करेगा, उससे रिले ऑन होगा, रिले से कॉन्टेक्टर ऑन होगा। कॉन्टेक्टर ऑन हुआ कि नहीं PLC को फर्क पड़ेगा, उसका काम क्या है, बस एक आउटपुट ऑन करना। तो अभी जब तक हम LOGIC बनाए हैं हमने आउटपुट को कंसीडर किया है कि ये मोटर है, लेकिन अब आप एडवांस आगे जा रहे हो तो अब हम बोलेंगे कि ये आउटपुट जो है ये मोटर को ऑन करने का कमांड है। ऐसी बात करेंगे ना, ऑन नहीं हुआ, मोटर को ऑन करने का कमांड, ठीक है। तो आउटपुट में क्या आएगा, एक आएगा मोटर का ऑन करने का कमांड, मोटर ऑन कमांड, सही है। और आउटपुट में क्या आएगा, एक फॉल्ट आएगा, जो फॉल्ट सेट हुआ था टाइमर से, ठीक है। आप लोगों को तो फॉल्ट वाली LOGIC भी पता है, बताया है ना। फॉल्ट वाली LOGIC मतलब कि अगर कैसे हम PLC पे फीडबैक लेते हैं मोटर का, ऊपर लगाते हैं, राइट, बताए तो थे, ठीक है। मोटर ऑन करने का कमांड, और दूसरा क्या हो गया, फॉल्ट। तो इसको लिख देता हूं मैं मोटर फॉल्ट के नाम से, सही है। तो ये हो गया मोटर का फॉल्ट, ठीक है। अच्छा, अब हम इसका कॉमन LOGIC लिखेंगे इसके अंदर। देखो इनपुट आउटपुट हमने मेंशन कर दिया, अब हम कॉमन LOGIC लिखने जा रहे हैं, ठीक है। तो जैसे नॉर्मल LOGIC लिखते हैं वही लिखेंगे। एक स्टार्ट बटन हो गया, ठीक है, एक स्टॉप बटन हो गया, और यहाँ तो कॉमन LOGIC है तो इसमें मैं मेमोरी होल्डिंग नहीं करूंगा, मैं आउटपुट की ही होल्डिंग करूंगा। जो मोटर को ऑन करने का कमांड है उसी को मैं होल्ड करूंगा, सही है। तो मैं यहां से एक आउटपुट ले लेता हूं, यहां पैरेलल ले लेता हूं और इसको क्लोज करके मैं यहां लिखता हूं वो स्टार्ट मोटर वाला जो था ना टैग, स्टार्ट मोटर। देखो इसमें कोई एड्रेस आया क्या, नहीं आया ना, मतलब ये कॉमन LOGIC है। और उसके बाद स्टॉप मोटर, स्टॉप मोटर का ये क्या है, मोटर को ऑन करने का कमांड है, सही है। इसी को मैं क्या करूंगा, होल्ड करूंगा। मतलब आप क्या करोगे, स्टार्ट मोटर को जब दबाओगे ना तो क्या होगा, आपकी जो मोटर की आउटपुट कमांड है वो होल्ड हो जाएगी, सही है। क्यों 0.0 सपोज एक मोटर 1 का है, ठीक है। अब अगले लाइन पे क्या होगा, देखो इधर, अगर ऑन कमांड आया और फीडबैक नहीं आया तो ऑन कमांड का मैं एनओ ले लूंगा, फीडबैक की एनसी ले लूंगा, फीडबैक की एनसी ले लूंगा, ताकि अगर फीडबैक आए तो वहां क्या हो जाएगा, एनसी हो जाएगा कॉन्टेक्टर पे, और यहाँ एनसी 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 मिलके क्या बन जाएगा, एनओ। तो फीडबैक आएगा तो एनओ बन जाएगा, फीडबैक नहीं आएगा तो एनसी रहेगा। देखिए तो मैं यहां एक एनओ लेता हूं और एक एनसी लेता हूं, ठीक है। अब देखिए मैं लिखता हूं यहां वही सेम मोटर को ऑन करने का कमांड, सही है। अगर ये आया तो ये भी ऑन हो जाएगा, और यहां मैं लिखता हूं मोटर की रन फीडबैक, सही है, मतलब ऑन कमांड आया लेकिन रन फीडबैक नहीं आया तो ये भी एनसी रहेगा, सही है, और ये भी एनसी रहेगा अगर फीडबैक नहीं आया तो। इससे क्या होगा, एक टी ऑन टाइमर चल जाएगा, वो इंतजार करेगा कि पांच सेकंड के अंदर फीडबैक आया तो सही है, नहीं आया तो टाइमर अपना डन बिट से क्या करेगा, फॉल्ट को सेट कर देगा, सही है। तो देखिए एक चीज और, ये मैं क्या कर रहा हूं, मेन में जा रहा हूं, यहां मैं टी ऑन टाइमर ड्रैग करता हूं जब, ठीक है, तो क्या बता रहा है, सिंगल डेटा ब्लॉक ना, मतलब देखो कभी भी मैंने बोला है कि टाइमर को कॉपी पेस्ट करोगे, कभी किए हो? नहीं, नहीं किए हो ना, क्योंकि जो टाइमर आप एक डेटा ब्लॉक बना रहे हो उसी का एक ही डेटा ब्लॉक क्रिएट हो, उसको एक ही बार यूज कर सकते हैं लॉजिक में, उसको रिपीट नहीं कर सकते। लेकिन अभी जो हम टाइमर कॉमन लॉजिक में लेंगे वो टाइमर हर मोटर के लिए बार बार यूज हो, मतलब यहां लिखा हुआ है सिंगल इंस्टेंस तो वहां लिखा रहेगा मल्टी इंस्टेंस, मतलब यही टाइमर बार बार यूज होगा लॉजिक, सही है। तो इसको मैं डिलीट कर देता हूं यहां से, और मैं मेन में जाता हूं FUNTION BLOCK में, और यहां मैं एक टी ऑन टाइमर को ड्रैग करता हूं। जब टी ऑन टाइमर को ड्रैग किए तो ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आए ना, हम मल्टी इंस्टेंस टाइमर लेंगे और यहां लिख देंगे टाइमर, सिर्फ टाइमर लिख देंगे, ठीक है, और ओके करेंगे। तो देखिए एक टाइमर के नाम से आ गया ना, और ये टाइमर कॉमन टाइमर है, सबके लिए यूज होगा। या हम अपना टाइमिंग दे देते हैं, कितने सेकंड बाद आप फॉल्ट जनरेट करना चाहते हो। आपने कमांड ऑन किया मोटर का लेकिन फीडबैक नहीं आया तो दोनों एनसी रहेगा, तो टाइमर चलना शुरू हो जाएगा। एक दो तीन चार पांच, पांच सेकंड के अंदर अगर फीडबैक नहीं आया तो आपकी फॉल्ट जो है सेट हो जाएगी। देखिए तो मैंने क्या किया, टाइमर के आउटपुट से मैंने क्या किया, एक सेट कॉइल ले लिया, और इसमें किसको सेट करेंगे, मोटर के फॉल्ट के नाम से एक मैंने आउटपुट लिया था ना, उसको मैं सेट कर दूंगा मोटर फॉल्ट, सही है। मोटर के फॉल्ट को मैंने सेट कर दिया। अब क्या है कि जब फॉल्ट आ गया तो फॉल्ट रीसेट भी तो होगा, तो फॉल्ट रीसेट करने के लिए मैं क्या करता हूं, एक मोटर के फॉल्ट रीसेट मैंने बटन लिया था ना, किस नाम से है, फॉल्ट रीसेट, सही है। और इससे मैं क्या करूंगा, ये जो फॉल्ट सेट हुआ था यही रीसेट होगा, ठीक है। तो यहां से ऐसे करके रीसेट ले लेता हूं, और इसका नाम क्या होगा, मोटर फॉल्ट ही होगा, वही तो रीसेट होगा। अब दूसरी बात, एक बात बताओ, बंदा अगर फॉल्ट आया तो हूटर बजा, जोर का हुटर बजा तो ऑपरेटर दौड़ के आएगा, एचएमआई स्क्रीन पे चेक करेगा कि अच्छा जो फॉल्ट है वहां लिख के आएगा अलार्म में कि मोटर वन ट्रिप हो गया, प्लीज चेक, ठीक है। और आके पहले क्या करेगा, हूटर को रीसेट करेगा, मतलब हूटर को बंद करेगा। तो अगर हूटर को बंद करेगा तो ये तो ऑलरेडी कमांड ऑन है, क्या हमने अभी होल्डिंग तोड़ा है मोटर ऑन कमांड का? नहीं। क्या रन फीडबैक आ रहा है? नहीं। तो टाइमर ऑलरेडी डन बिट है, ठीक है। तो अगर बंदा फॉल्ट रीसेट बटन दबा रहा है तो आपकी फॉल्ट रीसेट होने हो रहा है, लेकिन फिर से सेट हो जा रहा है। समझ रहा? सम, समझे? एक बार सेट हुआ तो रीसेट करने जा रहा है तो फिर से सेट हो जा रहा है, क्योंकि टाइमर की तो डन बिट ऑन है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें एक काम करते हैं, हम मोटर की होल्डिंग तोड़ देंगे ना जो ऑन कमांड वाली, क्योंकि एक बार फॉल्ट आया तो बंदा क्या करेगा, पहले जाकर चेक करेगा और चेक करेगा कहाँ प्रॉब्लम थे, बेल्ट फंसा है कि नहीं, या कहीं पैनल में कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। उसके बाद आके फिर से स्टार्ट करेगा कि नहीं। तो उससे अच्छा मोटर की ऑन कमांड को होल्डिंग तोड़ देते हैं। तो क्या होगा कि अगर टाइमर का डन बिट हट जाएगा, मतलब क्या टाइमर रीसेट हो गया, तो बंदा अगर रीसेट करेगा हूटर को तो आराम से हूटर रीसेट हो जाएगा। समझ में आया कंसेप्ट? तो मैं क्या करूंगा, जो फॉल्ट है ना मोटर की फॉल्ट, उसकी एनसी मैं यहां डाल देता हूं। जब भी मोटर की फॉल्ट आएगी तो इसकी होल्डिंग टूट जाएगी। बोलो सही है? क्लियर? ओके। तो ये हमारा जो है कॉमन लॉजिक रेडी हो गया। अब हम एक काम करते हैं, हम मेन पे जाते हैं, ठीक है। मेन पे गए और मेन पे क्या करेंगे भाई, हम टी ऑन टाइमर को ड्रैग मेन से ही तो करते हैं, ठीक है। टी ऑन टाइमर को ड्रैग तो हम मेन से ही तो करते हैं, तो मेन पे ही हम क्या करेंगे, अपना मोटर के FUNTION BLOCK को ड्रैग करेंगे। ये कोने पे मोटर का FUNTION BLOCK दिख रहा है, हम क्या करेंगे, इसको मेन पे ड्रैग कर रहे हैं। तो ड्रैग किए तो एक सिंगल डेटा ब्लॉक क्रिएट होगा ना मोटर के नाम से। तो कौन सा मोटर, मोटर वन, मैं ले लेता हूं मोटर वन, सही है। तो ये हो गया मोटर अंडरस्कोर वन, ऐसे डाल दिए नाम। तो ये आपका मोटर वन का FUNTION BLOCK बन गया, सही है। एक और मोटर चाहिए तो एक और मोटर का FUNTION BLOCK बना लो, एक बार और ड्रैग करो मेन में इसको और इसको नाम दे दो मोटर टू। और सबका अपना अपना FUNTION BLOCK बन रहा है, मतलब, अ, कॉमन लॉजिक से ही काम करेगा, लेकिन सब अपना अपना काम करेगा अलग अलग। टी ऑन टाइमर ड्रैग करते हैं तो T on one, T on two, तो सब अपना अपना काम करता है ना। वैसे यहां भी मो-, अपना अपना मोटर लॉजिक अपना अपना काम करेगा, लेकिन लॉजिक कौन सा यूज करेगा, मेन लॉजिक यूज करेगा, सही है। ओके, तो अब हम एड्रेस डालते हैं। चलो हम क्या करते हैं, PLC के टैग्स में जाके PLC का टैग डिफाइन कर देते हैं।
अब हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि किस मेमोरी से मोटर वन स्टार्ट होगा, किस मेमोरी से मोटर वन स्टॉप होगा, फॉल्ट रीसेट के लिए क्या इनपुट लेंगे, बात समझे? जो क्वेश्चन मार्क दिख रहा था ना, सब में एड्रेस डालना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले चलो मैं टैग क्रिएट करता हूं। तो मैं लिखता हूं M1 start, या ऐसे लिखता हूं स्टार्ट M1, सही है। और इससे मैं ना इनपुट मैं मेमोरी से करूंगा, क्योंकि देखो प्लांट में जो भी मोटर स्टार्ट स्टॉप होता है कहां से होता है, एचएमआई स्क्रीन से होता है, तो उस वक्त तो मेमोरी ही स्टार्ट स्टॉप के लिए लेते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट M1, तो इसको एक बार ड्रैग करेंगे तो स्टार्ट M2 भी हो जाएगा, सही है। अब मैं यहां लिखता हूं स्टॉप M1, ठीक है। तो ड्रैग करूंगा तो स्टॉप M1 आ जाएगा, M2 आ जाएगा, सही है। एक बार एक्सेल की तरह काम करता है, जैसे एक्सेल में काम करता है, ड्रैग करेंगे तो वन टू थ्री ऐसे करके आ जाएगा लास्ट में। और क्या है इनपुट में, फॉल्ट रीसेट है, फॉल्ट रीसेट, तो M1 लिखते हैं, ठीक है। अगर M1 last में नहीं लिखेंगे तो फिर से एक बार लिखना पड़ेगा, राइट। फॉल्ट रीसेट M1 हो गया। अगला क्या है इनपुट में, मोटर रन फीडबैक था, ठीक है। तो मैं लिखता हूं रन फीडबैक M1, सही है, ठीक है। रन फीडबैक M1 है तो इसको ड्रैग करके ऐसे कर देते हैं, सही है। सारे इनपुट्स थे, हो गए इनपुट। आउटपुट में क्या है, motor one on command, motor two on command, ठीक है। तो मैं यहां लिखता हूं ऑन कमांड मोटर वन, सही है। और इसको आउटपुट कौन सा दे दूंगा, क्यू जीरो पॉइंट जीरो से ही तो ऑन होगा मोटर वन, ठीक है। इसको ड्रैग करके हम क्या करेंगे, ऐसे लिख देते हैं मोटर टू का ऑन कमांड हो गया, सही है। क्यू जीरो पॉइंट जीरो से क्यू जीरो पॉइंट वन पे आ गया, ठीक है। अब लिखेंगे fault, fault M one, fault M two, सही है। देखो पहले टैग बनाने का मतलब क्या है कि चीजें आपको आसान हो जाएगा, बार बार रीनेम नहीं करना पड़ेगा। रीनेम करते हैं ना एड्रेस डाल के, और आप पहले ही एड्रेस डिसाइड कर लोगे तो आपको मेहनत कम पड़ेगा, ठीक है। तो आउटपुट हो गया, output command M one, output command M two, fault M one, fault M two, सही है। और कुछ नहीं है। अब जाते हैं मेन पे, कहां जाते हैं, मेन पे जाते हैं और यहां फटाफट एड्रेस डाल देंगे। क्या डाल देंगे, एड्रेस। तो स्टार्ट एम वन, सही है, स्टॉप एम वन, बस डालते जाओ। मोटर रन फीडबैक, तो रन फीडबैक एम वन, सही है। ये क्या है, fault M one, sorry fault reset M one, input side है ना सब, जो जो लिखा है उसका एड्रेस डालना है। और ये क्या है, ऑन कमांड एम वन, ये क्या है, फॉल्ट एम वन, सही है, हो गया। इसको फिल कर दिए। अब जाओ एम टू में, मोटर टू का FUNTION BLOCK है ना ये मोटर टू, तो यहां डाल दो जैसे start M two, stop M two और रन फीडबैक एम टू, ठीक है, fault reset M one, sorry M two, और मोटर का ऑन कमांड, तो ऑन कमांड एम टू और फॉल्ट एम टू। देखो फिल हो गया ना पूरा, ओके। तो ये हमने इसका बना लिया है। अब इसको ऑपरेट करके चेक कर लेते हैं। देखो ये जो मेमोरी है स्टार्ट स्टॉप, ये कहां से होगा? एचएमआई से तो होगा, एचएमआई में बटन, तो यहां से भी तो ऑपरेट कर सकते हैं मेमोरी को, ठीक है। तो हम सिमुलेटर ऑन कर लेते हैं और ऑन करके चेक कर लेंगे। ये हमारा फिनिश हो गया। इसको चश्मा को ऑन कर लेते हैं, मॉनिटरिंग को ये मिनिमाइज करके। देखो अभी सब मोटर बंद है, सब कुछ फॉल्स है ना, यहां भी देखिए फॉल्स है। अभी किस मोटर को ऑन करना चाहते हो आप? मोटर वन को। तो अगर आप मोटर वन को ऑन करोगे तो कौन सा आउटपुट ऑन हो जाएगा? ये ऑन हो जाना चाहिए। तो अगर ये ऑन हो गया मतलब लॉजिक गड़बड़ है, राइट। तो चलो हम एक काम करते हैं, स्टार्ट एम वन करते हैं, ठीक है। तो कंट्रोल एफ टू दबा के छोड़ दिए, तो देखो होल्डिंग हो गया। क्या हमने फीडबैक ऑन किया अभी? देखो फॉल्स आ गया ना, फॉल्ट पे क्या आ गया? ट्रू आ गया, मतलब पांच सेकंड बाद ये आपका फॉल्ट जनरेट हो गया, क्योंकि हमने तो फीडबैक ऑन नहीं किया था। तो अभी तो फिलहाल हमारा मोटर कनेक्ट नहीं है, तो हम क्या करेंगे, फीडबैक को मैनुअली ऑन कर देंगे यहां से, ठीक है। इसको बंद करने के लिए क्या है, हमारे पास फॉल्ट रीसेट बटन है, तो मैं इसको ऐसे दबा के रीसेट कर दिया, सही है, फॉल्ट रीसेट हो गया, ओके। अच्छा अब देखिए फिर से स्टार्ट, अब पहले ही रन फीडबैक ऑन कर देते हैं फिलहाल के लिए, ठीक है। रन फीडबैक मैंने पहले ही ऑन कर दिया, अब स्टार्ट करता हूं तो देखिए अब ट्रू हो गया, और अब जो है आपकी फॉल्ट नहीं आएगी क्योंकि रन फीडबैक आ रहा है ना, सही है। क्या मोटर टू ऑन हो रहा है? नहीं, मोटर टू में सब कुछ फॉल्स है अभी, देख रहे हो, मतलब वही लॉजिक बार बार यूज होगा। अब चीजें क्या है कि आप हर जैसे कि मोटर वन का ब्लॉक है तो इसके अंदर जाके देख सकते हो कि जो कॉमन लॉजिक है इसके लिए कैसे काम कर रहा है। इस पे अगर आप डबल क्लिक कीजिएगा ना इस पे, तो वो जो लॉजिक है, मेन लॉजिक है, वो अभी अपना बिहेवियर दिखाएगा मोटर वन के अकॉर्डिंग, समझे क्या? अपने लॉजिक में जो भी एनओएनसी दिखाएगा आउटपुट ऑन करते हुए, लॉजिक वन के अकॉर्डिंग दिखाएगा। इस पे मैं डबल क्लिक करता हूं और इसको मैं ऑन कर देता हूं मॉनिटरिंग को, तो देखिए रन फीडबैक आ रहा है, और देखिए ऑन कमांड ऑन है, सही है? और फॉल्ट तो अभी है नहीं। चलो एक काम करते हैं, इसी वक्त मैं मोटर टू के FUNTION BLOCK को डबल क्लिक करके चेक करता हूं, तो इसमें तो आउटपुट कमांड होल्ड नहीं है, तो इस पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे कि ये अभी होल्ड नहीं है। देखो वही लॉजिक इसके लिए होल्ड नहीं है, वही लॉजिक मोटर वन के लिए होल्ड दिखा रहा है। तो मतलब इससे कंफर्म हो गया कि हर मोटर का FUNTION BLOCK अपना अपना अकेले अकेले काम करेगा। बना लोगे? बोलो भाई, सही है? तो चलो मोटर टू को ऑपरेट करके देख लेते हैं। पहले मोटर वन को ना एक काम करते हैं, फॉल्ट दिखा देते हैं मेन लॉजिक में कि कैसे फॉल्ट जनरेट हो रहा है। चलो बाई चांस चलते चलते मोटर बंद हो गया, राइट? मैंने इसकी फीडबैक को हटा दिया और डबल क्लिक करके लॉजिक को मैं देख रहा हूं। देखो फॉल्ट की एनसी नहीं आ रही है फीडबैक की, तो देखो टाइमर सेट हुआ और ये सेट हो गया, देख रहे हो? और ये क्या किया, मोटर का फॉल्ट जो है इसने क्या की, मोटर की होल्डिंग को तोड़ दिया, सही है? तो उसके बाद हमारा जो फॉल्ट है सेट हो गया। फॉल्ट सेट हो गया तो आप क्या करोगे, फॉल्ट को रीसेट करोगे। तो रीसेट बटन से आप क्या करोगे, फॉल्ट रीसेट मोटर वन का, इसको ऐसे दबा के छोड़ दिया, फॉल्ट रीसेट हो गया, सही है। अब हम एक काम करते हैं, मोटर टू को ऑपरेट करके देख लेते हैं, ठीक है। मोटर टू को ऑपरेट करने के लिए देखो ऐसे करके स्टार्ट किया और इस पे डबल क्लिक करके देख रहा हूं, देखो फीडबैक नहीं आ रहा है तो टाइमर चल गया, एक दो तीन चार पांच, सेट हो गया। तो ये किसके लिए, ये जो लॉजिक अभी किसके लिए दिख रहा है, मोटर नंबर टू के लिए दिख रहा है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, डिफरेंस बताने के लिए हम क्या करते हैं, पहले तो हम फॉल्ट को रीसेट कर देते हैं मोटर टू का, और पहले ही हम रन फीडबैक को ऑन कर देते हैं दिखाने के लिए, और हम स्टार्ट मोटर टू करते हैं। ये देखिए स्टार्ट कर दिए और अब तो फॉल्ट नहीं आएगा। देखो इस पे, इस पे क्लिक किए तो होल्डिंग है और फीडबैक आ रहा है, तो अभी टाइमर नहीं चलेगा। तो वैसे ही जब कॉन्टेक्टर की फीडबैक आएगी PLC के किसी इनपुट पे, तो उसकी एनसी यहां डाल देंगे। अगर फीडबैक आया तो फॉल्ट वाली टाइमर नहीं चलेगा, और फीडबैक नहीं आया तो फॉल्ट वाली टाइमर ऑन हो जाएगा। समझ में आया क्या? क्लियर है? तो ऐसे हम एक, हम किसी चीज का भी FUNTION BLOCK बना सकते हैं। स्लाइड गेट को ओपन क्लोज करना है उसका FUNTION BLOCK बना सकते हैं, मोटर को ओपन क्लोज, मोटर को ऑन ऑफ करना है उसका FUNTION BLOCK बना सकते हैं, हर चीज का FUNTION BLOCK बना सकते हैं, सही है। एक रिमोट कंट्रोल करना है उसका भी FUNTION BLOCK बना सकते हैं, क्योंकि आप चाहते हो कि हर टाइम वो रिमोट वैसे ही काम करे जैसे बना, सही है। ओके, तो ये हमारा FUNTION BLOCK का टॉपिक खत्म हुआ। आप लोग अब क्या करो, अपना अपना सिस्टम ओपन करो और जैसे मैंने बताया है इसको बनाओ, ठीक है। तो हम यहाँ Video को एंड करते हैं। Thank you so much Video को एंड तक देखने के लिए। प्लीज हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस की notification मिलते रहे। जय हिंद, जय भारत।